महंगी से महंगी दवाई फेल है इसके आगे। घर पर ऐसे बनाओ ये चीज़ और सालों पुरानी कब्ज, बवासीर और फिशर तुरंत गायब हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप बवासीर रोग से पीड़ित हैं, अगर आपके मस्से सूज गए हैं, अगर आपको फिशर हो गया है, उसमें तेज़ दर्द होता है, ब्लीडिंग होती है, जलन होती है, तो फिर इसका आप समय से पहले अगर आयुर्वेदिक इलाज करा लेते हैं तो आप ऑपरेशन से बच सकते हैं। लेकिन अगर आप देरी करते हैं और सालों गुजर जाते हैं तो इसका एकमात्र उपाय रहता है, वो होता है ऑपरेशन। तो आयुर्वेदिक तरीके से घर बैठे आप देसी इलाज कीजिए, मेरे बताए हुए नुस्खों को फॉलो करके आप फ़ायदा उठा सकते हैं। घर पर दवा बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर नहीं बना सकते तो दिए गए नंबर पर कॉल करके ऑर्डर करके दवा बनवा सकते हैं। दोस्तों, यह दवा इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है कि आपकी सालों पुरानी कब्ज को ठीक कर सकती है, बवासीर को ठीक कर सकती है, फिशर को ठीक सक, कर सकती है। अगर यह रोग ज़्यादा पुराना नहीं है तो आप ऑपरेशन से भी बच सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो गोलियां आप देख रहे हैं ना, इन गोलियों को सिर्फ प्रयोग करना है, इन गोलियों को सेवन करना है। इन गोलियों का सेवन करने से आपके आंतों में चिपका हुआ मल, आंतों में जमी हुई गंदगी बाहर हो जाती है, आंतों की गर्मी शांत हो जाती है, बवासीर में आराम मिल जाता है, फिशर में आराम मिल जाता है। मात्र तीन से चार दिन के अंदर ही फिशर की जलन, फिशर में ब्लीडिंग, फिशर में दर्द गायब हो जाता है। आपकी मस्से जो सूज गई है ना, वो ठीक हो जाती हैं, मस्से में दर्द ठीक हो जाता है, बवासीर में रिलीफ मिल जाता है और कब्ज तो ऐसे गायब होता है जैसे कभी था ही नहीं। तो इन गोलियों को, इन बटियों को घर पर बनाइए, वरना हमसे ऑर्डर करके बनवा भी सकते हैं। दोस्तों, इन गोलियों में कौन-कौन सी जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं उनके नाम जान लेते हैं। तो इसमें आठ प्रकार की हमने जड़ी बूटियां मिलाई हुई हैं, जिसमें से है जमीकंद, शीशम की छाल, मकोए का पंचांग, कासनी जड़, आंवला सूखा, गिलोय की लकड़ी, तुलसी का पत्ता और नीम की छाल। ऐसी आठ प्रकार की औषधियाँ मिलाई गई हैं। ये आप भी घर पर बना सकते हैं या हमसे बनवा सकते हैं। दोस्तों, ये जड़ी बूटियाँ दिखने में कैसी लगती हैं, आइए जान लेते हैं। ये जो देख रहे हैं ना, यह है सूखा हुआ जमीकंद, तो इस प्रकार से दिखता है। और शीशम की छाल, शीशम की छाल इस प्रकार से नज़र आती है देखने में, आप अच्छे से पहचान करिए। यह है मकोए का पंचांग, जो कि इस तरीका से नज़र आता है। यह है दोस्तों ग्रा-, कासनी ग्राम में, तो इस प्रकार से नज़र आती है, देख लीजिए। यह सूखा हुआ आंवला, जो कि इस प्रकार से इसका देखने में लगता है।
यह दोस्तों गिलो स्टिक, गिलोय की लकड़ी आप अच्छे से पहचान कर लीजिए। यह है दोस्तों तुलसी का पत्ता, इस प्रकार से नज़र आता है सूखने में जब आप देख सकते हैं। और यह है दोस्तों नीम की छाल, इस प्रकार से दिखती है। अब दोस्तों इन औषधियों की जो मैं बता रहा हूँ ना, औषधि नुस्खे में उपयोग होने वाली जो जड़ी बूटियाँ हैं उसकी निर्धारित मात्रा भी जान लेते हैं। उससे पहले दोस्तों जो भी आप दवा लेंगे ना उसको साफ़ सुथरा ही लीजिए और कोशिश करें कि नंबर वन की आपको सारी दवाएं मिले। अगर दवा ज़्यादा पुरानी होगी तो उसका इतना फ़ायदा नहीं होगा, अगर दवा नकली होगी तो फ़ायदा नहीं होगा। तो देखिए जमीकंद इसमें आपको लेना है सौ ग्राम और दोस्तों शीशम की छाल आपको इसमें लेना है सौ ग्राम और इसमें मकोई का पंचांग है ना वह लेना है दोस्तों सौ ग्राम और इसमें जो कासनी की जड़ है वह भी आपको लेनी है सौ ग्राम और आंवला लेना है आपको इसमें सूखा हुआ सौ ग्राम और इसमें जो गिलोय स्ट्रेक है ना सूखी वह लेनी है दोस्तों सौ ग्राम और तुलसी का पत्ता सूखा हुआ आपको लेना है इसमें सौ ग्राम और इसमें नीम की छाल लेना है सौ ग्राम। अब इन सभी जड़ी बूटियों को खरल मूसल में डालना है और इसको डाल करके अच्छे से कूटना है। इतना कूटना है कि ये कूटते कूटते जौकूट हो जाए और जौकूट किए हुए दरदरे चूरन को आप एक बर्तन में निकाल लीजिए, कढ़ाई में निकाल लीजिए और फिर इसके दस गुना तक इसमें पानी डाल दीजिए। इसको बारह घंटे तक फूलने दीजिए। जब ये पानी और औषधियाँ बारह घंटे तक फूल जाएंगी ना तो फिर इसे आप आग पर चढ़ाना है और आग पर चढ़ा कर के इसे पकाना है। इसको इतना पकाना है कि ये पकते पकते पानी एक चौथाई बचे। जब यह एक चौथाई बचे फिर इसे कपड़े में डालिए और पोटली बनाइए और पोटली को अच्छे से मसल मसल करके इसका क्वाथ छान लीजिए। छने हुए सौरस को आप दोबारा से पकाइए और पका करके इसे अच्छे से गाढ़ा करिए कुछ इस तरीक़ा से। जब ये इस तरीक़ा से गाढ़ा हो जाएगा ना तो फिर एक बर्तन में निकालिए और इसे धूप में ना रख करके छाया में सुखाइए। सूखने के बाद गोलियां बनने लायक जब ये सूख जाए ना तो इस प्रकार से मटर के बराबर गोलियां बना लीजिए और उन गोलियों को भी छाया में सुखाइए। दो से तीन दिन में ये सूख जाएंगी तो फिर इस प्रकार से इसका लुक हो जाएगा। बस आपकी बटियां तैयार हैं। इसे डिब्बे में बंद करके रख लीजिए ताकि यह ज़्यादा दिनों तक इफ़ेक्टिव रहे और ये जल्दी ख़राब ना हो। अब आइए जानते हैं इसके सेवन करने से होने वाले फ़ायदे। तो देखिए दोस्तों, इन गोलियों का सेवन करने से आपका पेट एक सप्ताह में बिल्कुल साफ हो जाता है। जिनको ज़्यादा कब्ज बनती है, पाचन क्रिया कमज़ोर रहती है, उनके लिए बहुत लाभदायक है। साथ ही साथ जिनको बादी वाली बवासीर है या फिर ब्लीडिंग वाली बवासीर है, फिशर और क्रोनिक फिशर है, वे ज़रूर बनाकर इस्तेमाल करें। इसके कुछ दिन के सेवन करने से कब्ज, बवासीर और फिशर में काफ़ी आराम मिलता है और अगर बवासीर पुरानी नहीं है तो बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो दोस्तों ये बड़ी ज़बरदस्त है और अगर पुराना है आपका मस्सा तो बहुत ज़्यादा उसमें भी फ़ायदा मिलता है, लेकिन फिर उसका एकमात्र चारा रह जाता है ऑपरेशन।
इसलिए ऑपरेशन से बचना है, बवासीर पहले ठीक करनी है, तो आप इस नुस्खे को ज़रूर फॉलो करें। ये बड़ा फ़ायदेमंद है। अगर इसे घर पर बनाइए, नहीं बना सकते, मेडिसिन नहीं ले सकते, तो फिर हमसे बनवा सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं सेवन करने का तरीका, इसे कैसे सेवन करना है। तो देखिए, इसको दिन में दो बार सेवन करना है, सुबह और शाम। आप सुबह खाना खाने के आधे घंटे बाद इसका सेवन करें और शाम को भी खाना खाने के आधे घंटे बाद इसका सेवन करें। सुबह शाम दो दो गोली और जल के साथ सेवन करें। अगर हो सके तो सुबह मट्ठा या छाछ का भी प्रयोग कर सकते हैं। बस इतना प्रयोग करना है, बड़ा रिलीफ मिलता है, बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। बवासीर और फिशर गायब हो जाते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई नई अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।